अस्सलाम वालेकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. आप सब कैसे हैं? इंशाअल्लाह खैरियत से ज़रूर होंगे। आज हम बनाएंगे उड़ीसा की बहुत ही फेमस डेजर्ट जिसका नाम है छेना पोड़ा। आप इसे रोस्टेड चीज़ केक भी बोल सकते हैं। इसे खासकर कोयले के चूल्हे में बनाया जाता है, लेकिन आज मैं इसे गैस स्टोव पर बनाऊंगी। बहुत ही इजी और Simple तरीका होता है इसे बनाने का, लेकिन इसका टेस्ट माशाल्लाह बहुत ही डिलीशियस डेजर्ट बनकर तैयार होता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं छेना पोड़ की रेसिपी। छेना पोड़ बनाने के लिए सबसे पहले हमें छेना बनाना होता है। तो छेना बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो लीटर के करीब दूध लिया है और ये गाय का दूध है। तो अब हम इसे अच्छी तरह से उबलने के लिए छोड़ देते हैं। जब ये उबलने लगेगा हम इसके अंदर विनेगर डालेंगे। तो हमारा दूध जो है आप देख सकते हैं अच्छी तरह से उबलने लगा है। अब हम यहाँ पर दो चम्मच के करीब विनेगर डाल लेते हैं। मैंने यहाँ पर वाइट विनेगर का यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर नींबू का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वाइट विनेगर से छेना बहुत ही अच्छा बनता है और इसमें कोई स्मेल भी नहीं रहता है। अगर आप नींबू के रस से छेना बनाएंगे तो थोड़ा सा खट्टा स्मेल जो होता है नींबू का वो छेने में रह जाता है। अगर आप छेना बनाना चाहते हैं तो वाइट विनेगर से ही छेना बनाएं। तो आप देख सकते हैं वाइट विनेगर डालते ही हमारा दूध जो है छेना बनना स्टार्ट हो चुका है। अब हम दो मिनट के लिए स्टोव के मीडियम फ्लेम पर इसे छोड़ देते हैं। अब जो है पूरी तरह से पानी अलग और छेना अलग हो चुका है। तो चलिए अब हम स्टोव को ऑफ़ कर लेते हैं और इसे हम छान लेते हैं। हमें छेने को ज़्यादा स्क्वीज़ नहीं करना है, बस हमें छलनी से इसे छान लेना है। तो चलिए अब हम इसे एक बर्तन पर निकाल लेते हैं। बहुत ही गर्म है, इसे अब हम स्पून से तोड़ लेते हैं, अच्छी तरह से मैश कर लेते हैं स्पून से। छेना पोड़ बनाने के लिए और हमें क्या चाहिए, हमारा छेना तो तैयार है। उसके साथ हमें चाहिए काजू। मैंने यहाँ पर 25 ग्राम के करीब काजू लिया है, एक चम्मच मैदा, चार चम्मच सूजी, एक चम्मच घी, देसी घी लेना है यहाँ पर, एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर, चीनी 200 ग्राम। आप अपने टेस्ट के मुताबिक यहाँ पर चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सबसे आखिर में मैंने एक कप छेने का पानी रखा है, जो हमने छाना था उसका जो पानी निकला है, मैंने यहाँ पर पानी एक कप के करीब रख लिया है, क्योंकि हमें अब बैटर जो बनाना है इस पानी को उस पर ऐड करेंगे। तो चलिए अब हम छेने को अच्छी तरह से मैश कर लेते हैं।
अब हम यहाँ पर चीनी डाल लेते हैं, उसके साथ सूजी भी हमें डाल लेना है और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं। हमें इसे ज़्यादा चिकना नहीं करना है, बस थोड़ा सा हाथ से मसल लेना है। हमें छेना को इस तरह से खुरदरा सा रखना है, ज़्यादा हमें मसल कर चिकना पेस्ट नहीं करना है। तो इस तरह से हम सूजी, चीनी और छेने को मिला लेते हैं। तो मैंने इसे ज़्यादा मसल कर चिकना नहीं किया है, खुरदरा सा पेस्ट रखा है, आप सब देख सकते हैं। अब हम यहाँ पर मैदा ऐड कर लेते हैं, उसके साथ इलायची पाउडर, बेकिंग पाउडर, काजू, घी सब डालकर हम इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। छेना पोड़ बनाने के लिए हमें देसी घी का यूज़ करना बहुत ही ज़रूरी है, इससे टेस्ट बहुत बढ़ जाता है छेना पोड़ का। अब हम यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे हम अच्छी तरह से एक बैटर बना लेते हैं। हमने जो छेने का पानी रखा हुआ है उस पानी को हम डाल लेते हैं अब बैटर पर। तो आप देख सकते हैं हमारा छेना पोड़ बनने के लिए उसका छेने का जो बैटर है वो बिल्कुल बनकर तैयार है। अब हम इसे एक केक टिन पर डाल लेते हैं। अब हम इसे जिस तरह से विदाउट ओवन के हम केक बनाते हैं कुकर में, सेम उसी तरह से हमें इसे बेक करना है। तो यहाँ पर मैंने एक केक टिन में थोड़ा सा बटर लगा के बटर पेपर को अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है। बटर पेपर लगाने से हमारा छेना पोड़ जो है वो बेक होने के बाद अच्छी तरह से बाहर निकल जाता है। तो अब हम सारा बैटर जो है हम केक टिन में डाल लेते हैं। इसे अच्छी तरह से स्पून से हम सेट कर लेते हैं और इसे दो से तीन बार इस तरह से टैप कर लेना है। स्टोव के लो फ्लेम पर मैंने एक कुकर रखा है। अब हम यहाँ पर एक कटोरी के करीब नमक ऐड कर लेते हैं और इसके ऊपर हम एक स्टैंड रख लेते हैं जिस पर हम केक टिन रखने वाले हैं। अब हम यहाँ पर केक टिन रख लेते हैं और कुकर का लीड लगा लेते हैं। इसे अब हम स्टोव के लो फ्लेम पर एक से डेढ़ घंटे के लिए हमें इसे बेक करना है। जिस तरह आप केक बेक करते हैं बिल्कुल उसी तरह से इसे बेक करना है, लेकिन टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, डेढ़ घंटे के करीब टाइम लग जाएगा। तो चलिए अब हम इसे छोड़ देते हैं इसी तरह से। डेढ़ घंटा हो चुका है, मैंने स्टोव को ऑफ़ कर लिया है और हमारा छेना पोड़ बना है या नहीं इसे चेक करने का एक ही तरीका है। जब छेना पोड़ का साइड का एजेस केक टिन को छोड़ दे तब आप समझ जाइएगा आपका छेना पोड़ जो है बिल्कुल बनकर तैयार है। अब हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, उसके बाद हम कुकर से इसे बाहर निकालेंगे।
तो हमारा रोस्टेड चीज़ केक यानी छेना पोड़ बिल्कुल बनकर तैयार है। अब हम इसे एक प्लेट के ऊपर रखकर इसे पलट कर निकाल लेते हैं। ऊपर हल्का सा टैप कर लीजिए केक टिन के ऊपर और हमारा चीज़ केक बहुत ही आसानी से बाहर निकल जाएगा। तो माशाअल्लाह देखिए हमारा छेना पोड़ बिल्कुल बनकर तैयार है यानी रोस्टेड चीज़ केक। तो इसके ऊपर का बटर पेपर जो है हम निकाल लेते हैं। बहुत ही सॉफ्ट रहता है इस वक्त, तो बहुत ही धीरे धीरे से हमें इसे निकालना है। तो फ्रेंड्स हमारा छेना पोड़ बिल्कुल बनकर तैयार है। तो इसे हम कट कर लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर का कैसा बना है। तो फ्रेंड्स हमारा छेना पोड़ बिल्कुल बनकर तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही डिलीशियस डेजर्ट बनकर तैयार होता है। बहुत ही कम चीज़ों से हमारा छेना पोड़ बन जाता है। तो उड़ीसा की बहुत ही फेमस डेजर्ट है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स अगर आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।